है कि जब हम किसी चीज़ को याद करते हैं या फिर याद करने की कोशिश करते हैं तो वो सब चीज़ें हमें थ्री स्टेजेस में लर्न होती हैं। पहली स्टेज होती है इनकोडिंग, दूसरी स्टेज होती है स्टोरेज, तीसरी स्टेज होती है रिटेंशन। पहली स्टेज इनकोडिंग, जिसको रजिस्ट्रेशन स्टेज भी कहते हैं। इसमें जब हमें कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है ना तो उसको हम अपने हिसाब से इनकोड कर लेते हैं। इनकोड करने के बाद हम उसको अपने नर्वस सिस्टम में मेमोरी ट्रेसेस बनाकर सेव करने की कोशिश करते हैं। सेकेंड स्टेज आती है स्टोरेज की। इस स्टेज में हम ना जो भी इंफॉर्मेशन हम इनकोड किए होते हैं, जो भी इंफॉर्मेशन हमारे पास होती है, उसको स्टोरेज में स्टोर करके रख लेते हैं। थर्ड स्टेज आती है रिटेंशन की। इस स्टेज में क्या होता है कि हमें जो भी इंफॉर्मेशन मिली होती है और जितना कुछ भी हमने अपने स्टोरेज में स्टोर करके रखे होते हैं, उस चीज़ों को याद करने या फिर अचानक जब आपसे कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछा जाए तो स्टोर से उस पार्टिकुलर इंफॉर्मेशन को निकाल कर लाने का काम रिटेंशन का होता है। इसीलिए इस स्टेज को रिमेम्बरिंग नाम भी दिया गया है। वैसे अगर हम बहुत सिंपल से एग्जांपल से समझें तो अगर हम एक एग्जांपल लेते हैं टमाटो का। टमाटो जिसकी हिंदी मीनिंग होती है टमाटर। अब हमने टमाटो और टमाटो को एक सीक्वेंस में बार बार देखा, बार बार उसको देखना शुरू किया कि किसी नोटबुक में या किसी बुक में लिखा हुआ है टमाटो, जिसकी हिंदी मीनिंग होती है टमाटर, उसको हम बार बार देख रहे हैं, जिससे हमारे नर्वस सिस्टम में चेंज आई और धीमे धीमे हमारे मेमोरी में मेमोरी ट्रेसेस बनना स्टार्ट हुआ। उसके बाद हम उसका परसेप्शन कर रहे हैं टमाटर का कि वो इतना सा बड़ा होता है, फिर रेड कलर का होता है, जिसके कारण ना हम उसको इनकोड करने की कोशिश कर रहे हैं। टमाटो की स्पेलिंग को कभी कभी हम एक बार में लर्न कर लेते हैं, कभी कभी बड़ी स्पेलिंग होने पर हम कभी कभी कुछ चीज़ों को देखते हैं कि बड़ी स्पेलिंग है तो उसको हम छोटे छोटे फॉर्म में लर्न कर लेते हैं। तो हर इंसान का ना अपना अलग तरीका होता है लर्न करने का, मतलब कि हर चीज़ को इनकोड करने का हर इंसान का अपना अलग तरीका होता है। तो ये फेज हो गई इनकोडिंग की कि हमने टमाटो देखा, उसकी हिंदी मीनिंग होती है टमाटर, और हमने उसको इनकोड करके अपने हिसाब से याद किया। सेकेंड स्टेज आती है स्टोरेज, जिसमें हमने टमाटर और वो उसकी इंग्लिश मीनिंग होती है टमाटो, रेड कलर का होता है, ये सब कुछ हमने अपने माइंड में स्टोर कर लिया। थर्ड स्टेज आती है रिटेंशन की। अब मान लीजिए अगर आपसे कोई पूछता है टमाटो, उसकी हिंदी मीनिंग बताएं, तो आप प्याज नहीं बताएंगे, आप टमाटर ही बताएंगे, क्योंकि आपने अपने माइंड में टमाटर को स्टोर करके रखा। लेकिन आपने अपने माइंड में मतलब कि स्टोरेज में आपके बहुत सारी चीज़ें स्टोर हुई हैं, वहाँ पे आप ऑनियन की हिंदी मीनिंग भी जानते हैं, लेडी फिंगर की भी हिंदी मीनिंग जानते हैं, मतलब कि आपके पास बहुत सारी वेजिटेबल्स आपके स्टोरेज में स्टोर हैं। लेकिन जब कोई आपके बारे में टमाटो के बारे में पूछता है तो आप सिर्फ टमाटर ही क्यों बताते हैं? ये काम होता है रिटेंशन की, क्योंकि रिटेंशन को पता है कि स्टोरेज में ढेर सारी चीज़ें इस वक्त इकट्ठा हुई हैं। लेकिन अगर हमसे बाहर से कोई पार्टिकुलर चीज़ के बारे में पूछा गया है तो उस स्टोरेज से जाके हमें उस पार्टिकुलर एरिया से उस पार्टिकुलर ही चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन ला के बाहर डिलीवर करनी है। मतलब कि अगर टमाटो के बारे में पूछा गया है तो हम टमाटर ही बताएंगे, प्याज नहीं बताएंगे या फिर कुछ और नहीं बता सकते। ये काम होता है रिटेंशन का। I hope आपको ये वीडियो समझ में आई।